So hello everyone, बात करते हैं आज adani enterprises के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस शेयर में अभी फाइव परसेंट की गिरावट चल रही है, तो क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है ये इस वीडियो में मैं आगे बताती हूँ आपको। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है सो ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर हमने प्रीवियसली दिया था ऑसम एंटरप्राइजेस का शेयर और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए यहाँ पर पहले हम adani enterprises के रिटर्न्स चेक कर लेते हैं। आज तो नेगेटिव रिटर्न्स ही रहे हैं। फाइव डेज में भी आप देख रहे हैं नेगेटिव रिटर्न्स इस शेयर ने प्रोवाइड किए हैं। वन मंथ में thirteen percent negative returns and past six month में देखा जाए सो ओवरऑल रिटर्न्स जो है अभी इसके नेगेटिव चल रहे हैं, क्योंकि मार्केट में भी करेक्शन आ रही है। सो मोस्टली शेयर अभी डाउन ट्रेंड में ही नज़र आ रहे हैं। तो वन ईयर में देखा जाए इसके रिटर्न्स यहाँ पर भी ठीक ठाक है, ज़्यादा खास तो नहीं है रिटर्न्स। फाइव ईयर में लेकिन बढ़िया रिटर्न्स दिए इसने thirteen hundred seventy nine percent, eighty percent almost. And all time में forty four thousand two hundred forty five percent, two hundred twenty five percent guys इसके रिटर्न्स रहे हैं। सो रिटर्न्स जो है इसके ठीक ठाक नज़र आ रहे हैं। चलिए यहाँ पे डायरेक्टली बात करते हैं इसके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल के बारे में। आप लोग चाहें तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी इसे होल्ड करने का सोच सकते हैं। वैसे तो यहाँ पर इसका सपोर्ट लेवल twenty seven hundred eighty five rupees के अराउंड था मैक्स, मतलब यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम में मैं बता रही हूँ। आज जैसे फ्राइडे है तो अगर ये इससे डाउन क्लोजिंग देता है देन इसका सपोर्ट लेवल twenty six hundred thirty four rupees के अराउंड नज़र आ रहा है। तो अभी वेट कीजिए इस स्टॉक में। वैसे तो twenty six hundred thirty four के अराउंड इसका सेकंड सपोर्ट लेवल है। देखते हैं अभी मार्केट क्लोज होने में एक आध घंटा बचा हुआ है, देखते हैं क्या होता है। अगर इसके डाउन क्लोजिंग होती है twenty seven hundred eighty five के डाउन, then twenty six hundred thirty four के अराउंड ही इसका नेक्स्ट सपोर्ट नज़र आ रहा है। बाकी रेजिस्टेंस की बात करें तो ट्वेंटी नाइन हंड्रेड थर्टी के अराउंड इसकी रेजिस्टेंस है, इसके अबाव सस्टेन करता है सो थ्री थाउजेंड ट्वेंटी के अराउंड ये आगे जाता हुआ दिख सकता है। सो इस शेयर में आप लोग वैसे तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी होल्ड करने का सोच सकते हैं। रिटर्न्स इसने बहुत बढ़िया दिए हैं फाइव ईयर्स में, तो आप लोग अपने ओन रिस्क में इस शेयर में बने रहिए। वैसे फ्रेश एंट्री लेना चाहें so at your own risk आप लोग फ्रेश एंट्री भी ले सकते हैं। ये video only for education purpose से है। अगर गाइज यहाँ पर ये twenty six hundred thirty three के डाउन क्लोजिंग देता है, वीकली टाइम फ्रेम में मैं बता रही हूँ, अगर ये twenty six hundred thirty three के डाउन क्लोजिंग देता है, एक कैंडल फॉर्म हो जाती है, तो तब यहाँ पर इसका जो सपोर्ट लेवल है तब बहुत दूर है। ये twenty one hundred eighty seven rupees के अराउंड इसका नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा। तो फिलहाल के लिए देखते हैं क्या होता है मार्केट में, क्योंकि मार्केट में भी गिरावट चल रही है तो मोस्टली शेयर में भी इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी। Thanks for watching this video.